Hi friends, welcome हमारे GS India YouTube channels पर। ये हमारा टेस्ट नंबर 247 है और आज का जो टॉपिक है drugs of choice, pharmacology, microbiology, pediatric nursing, anatomy and physiology. Marathon class रहेगी ये, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए। ये प्रीवियस ईयर के सॉल्व क्वेश्चन होंगे और यहाँ पर हम मोस्टली क्वेश्चनों का रिविजन्स करेंगे। क्या करेंगे? मोस्टली क्वेश्चनों का रिविजन्स करेंगे, इसलिए हम थोड़ा फास्ट सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, तो आप भी अपने क्विक आंसर बताएंगे, ठीक है। ये मैराथन क्लास रहेगी आपके लिए, ठीक है। ये सारे सब्जेक्ट यहाँ पर इंक्लूड किए गए हैं, drugs of choice, pharmacology, microbiology, pediatric nursing, anatomy and physiology. ये क्वेश्चन ऑल स्टेट के जितने भी Nursing Exams होते हैं सभी Nursing Exams के लिए, वो स्टाफ नर्स का हो या ऑफिसर रैंक का हो, कोई भी एग्जाम्स हो, सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। UP PCS nursing officer exams के लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं। Uttar Pradesh CHO, MPCHO, Rajasthan CHO, Uttarakhand NHM CHO के जितने भी एग्जाम्स होते हैं ऑल स्टेट के, ऑल स्टेट के एएनएम एग्जाम्स के लिए, ऑल स्टेट के स्टाफ नर्स के एग्जाम्स के लिए, मेडिकल कॉलेज, मेडिकल कॉलेज के एग्जाम्स के लिए, BSc nursing post BSc nursing entrance exams के लिए, ESIC nursing exams, MPHW all state nursing exams, Bihar ANM, AIIMS nursing, PGI nursing, army nursing and CRPF nursing, सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए समान रूप से उपयोगी क्वेश्चन है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ही आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर आप फर्स्ट पढ़ेंगे फिर आंसर बताएंगे, थोड़ा फास्ट। क्वेश्चन नंबर ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित में शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? In following which is the largest organ of the body, according to option you have to select the right answer. क्या होगा राइट आंसर इसका? कमेंट करें। शरीर में शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? क्या है राइट आंसर इसका? थोड़ा सोच समझ के आप उत्तर देंगे। यहाँ पर ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, स्किन। यहाँ पर आर्गन पूछा गया था, अंग पूछा गया था, ठीक है। यहाँ पर और भी कुछ पॉइंट नहीं डिफाइन किए गए, नहीं कुछ इसमें एक्स्ट्रा जोड़ा गया, इसलिए ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ये बॉडी का सबसे बड़ा अंग माना जाता है, ऑप्शन ए। जो भी कंफ्यूजन होगा लास्ट में सारे दूर हो जाएंगे। हमने वो सभी क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं जो आपको परेशान करते हैं। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर टू। क्वेश्चन नंबर आप टू पढ़ें फिर आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर टू में पूछा गया निम्नलिखित में शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? In the following which is the largest gland of the body. क्या है राइट आंसर इसका? कमेंट करें जो भी राइट आंसर हो। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, लीवर है। क्या? लीवर। लीवर ये सबसे बड़ी ग्लैंड है आपके बॉडी की। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ऊपर अंग पूछा गया था, ठीक है, ऊपर जो क्वेश्चन था उसमें अंग पूछा गया था, ऑर्गन पूछा गया था, इसलिए वहाँ पर त्वचा स्किन राइट आंसर था। और यहाँ पर लार्जेस्ट ग्लैंड पूछी गई, इसलिए लीवर यहाँ पर यकृत राइट आंसर होगा। ओके, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। आप यकृत भी लिख लेंगे। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर थ्री। क्वेश्चन नंबर आप थ्री पढ़ें फिर आंसर बताएं। निम्नलिखित में शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है?
In the following which is the smallest gland of the body. ये सभी एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर, तो इसलिए किसी भी क्वेश्चन को आप इग्नोर नहीं करेंगे, ठीक है। क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है पिट्यूटरी ग्लैंड। क्या ये शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है? ऑप्शन सी दिए गए ऑप्शन के अकॉर्डिंग, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। Pituitary gland is also called the master gland, और इसे क्या कहा जाता है? मास्टर ग्लैंड के नाम से भी जाना जाता है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ज़्यादा टाइम नहीं यहाँ पर व्यतीत करेंगे, ठीक है। जो भी पॉइंट जहाँ पर ज़रूरत होगी केवल वहीं पर बात करेंगे। और क्वेश्चन नंबर आप फोर पढ़ेंगे, ज़्यादा डिटेल्स पढ़ना है हमारे शॉर्ट वीडियो आप जरूर पढ़ें। Okay, question number four, small pox का कारक जीव है, the causative organism of the small pox is, क्या है राइट आंसर इसका? देखिए एक बात और जो ध्यान रखने योग्य है आपके, आप हमेशा इंग्लिश में ज़रूर पढ़ेंगे या इंग्लिश में ज़रूर देख लेंगे। स्मॉल पॉक्स और जो चिकन पॉक्स है इसमें लोगों को बहुत कन्फ्यूजन होता है, ठीक है, क्योंकि अगर जो हिंदी उच्चारण दोनों का देखा जाए ना, तो जब गूगल ट्रांसलेट करता है इसे तो चेचक करता है, तो कमीशन क्या करता है, चेचक ही मेंशन करता है, ठीक है। अगर बाय the way paper को रिव्यू किया गया तो स्मॉल पॉक्स मेंशन कर दिया जाता है, जैसे कि मैंने मेंशन किया है, ठीक है। तो आप इंग्लिश वर्जन ज़रूर देखेंगे, ठीक है, हिंदी से उतना काम नहीं चलेगा। स्मॉल पॉक्स जरूर देख लेना, स्मॉल पॉक्स लिखा है कि चिकन पॉक्स लिखा है, क्योंकि यहाँ पर जो ट्रांसलेशन लिखा होगा ना हिंदी ट्रांसलेशन, वो दोनों का सेम ही होता है लगभग लगभग, मैंने देखा है नाइन्टी नाइन परसेंट केसेज में। तो यहाँ पर इंग्लिश वर्जन जरूर देखेंगे आपकी स्मॉल पॉक्स पूछा गया कि चिकन पॉक्स। अब ऑप्शन देखें फिर राइट आंसर बताएं आप, क्या होगा राइट आंसर यहाँ पर। यहाँ पर जो स्मॉल पॉक्स का कॉज़ेटिव ऑर्गेनिज्म है वो है ऑप्शन सी वेरिओला वायरस। क्या है? वेरिओला वायरस। जो स्मॉल पॉक्स हो जाता है, ठीक है, वो वेरिओला वायरस की वजह से हो जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव पे पूछा गया है रक्त में ऑक्सीजन की कमी के रूप में जाना जाता है, lack of oxygen in blood known as, according to option you have to select the right answer. क्या है राइट आंसर इसका? रक्त में ऑक्सीजन की कमी के रूप में जाना जाता है, किसे जाना जाता है? दिए गए ऑप्शन में से राइट आंसर आप बताएंगे। रक्त में ऑक्सीजन की कमी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या? हाइपोक्सीमिया। क्या है? हाइपोक्सीमिया इसका राइट आंसर होगा। आप यहाँ पर वर्ड पे थोड़ा ध्यान दें, देखिए ऑप्शन सी पे किस तरह लिखा गया है हाइपोक्सीमिया, रक्त में ऑक्सीजन की कमी। इसमें मोस्टली लोगों ने गलत आंसर देंगे या मोस्टली मोस्टली लोग क्या होते हैं गलत आंसर देते हैं, क्योंकि दोनों में क्या होते हैं बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। ओके, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है हाइपोक्सीमिया, रक्त में। इंग्लिश में जरूर ध्यान देंगे, लैक ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की कमी इन ब्लड, ब्लड में, ओके, नोन है, जाना जाता है किस नाम से, hypox, hypoxaemia. Okay, option C spelling पे ध्यान देंगे, option C is the right answer. Okay, next एक क्वेश्चन, यहाँ से आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे पूछा गया ऊतक में ऑक्सीजन की कमी के रूप में जाना जाता है, lack of oxygen in tissue known as. अब यहाँ पर पूछा गया जो टिश्यू होते हैं, ठीक है, आपकी बॉडी के जो टिश्यू होते हैं उसमें जब ऑक्सीजन की कमी होती है तो उसे किस नाम से जाना जाता है। क्या होगा राइट आंसर इसका? कमेंट करके बताएं जो भी राइट आंसर आपको लग रहा हो। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। क्या? Option B. यहाँ पर हाइपोक्सिया मेंशन किया गया। देखिए पढ़ने में थोड़ा डिफरेंस है और स्पेलिंग में भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। यहाँ पर हाइपोक्सिया लिखा है, ये लिखा है हाइपोक्सीमिया, यही पढ़ा जाता है। कुछ लोग हाइपोक्सीमिया पढ़ते हैं, यहाँ पर हाइपोक्सीमिया आप इसे पढ़ेंगे या आप स्पेलिंग ध्यान रखेंगे, स्पेलिंग पे थोड़ा कस करेंगे आप, ठीक है। हाइपोक्सीमिया का मतलब होता है lack of oxygen in tissue, okay. Oxygen की कमी होना आपके ऊतकों में, आपके टिश्यू में, ओके। और ऑक्सीजन की कमी होना आपके ब्लड में तो हाइपोक्सीमिया कहलाता है, okay. Question seven sorry five and six आप लिख लेंगे क्योंकि ये मोस्टली मोस्टली कंफ्यूज करते हैं स्टूडेंट को, बुक में भी उल्टा सीधा दिया गया है, ठीक है। तो आप जैसा मैंने बताया आप इसी तरह याद कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर ऊतक में ऑक्सीजन की कमी हाइपोक्सिया, ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हाइपोक्सीमिया, ओके। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे आप। क्वेश्चन नंबर ये है आपकी स्क्रीन पर question number seven. Question number आप सेवन पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या है राइट आंसर। एक बच्चे में ये लिखा है ओटोस्कोपिक परीक्षा या परीक्षण की जांच के लिए किया जाता है, आपको बताना है। In a baby otoscopic examination is done to examine, क्या एग्जामिन किया जाता है आपको बताना है राइट आंसर ओटोस्कोपिक से। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, क्या ईयर की जांच की जाती है, ठीक है। Option C is the right answer, okay. Next है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर एट, क्वेश्चन नंबर एट पढ़ें फिर आंसर बताएं क्या है राइट आंसर। यहाँ पर पूछा गया क्वेश्चन नंबर एट पर सार्क का मुख्यालय कहाँ स्थित है, where is the headquarter of the SAARC located, क्या है राइट आंसर। अभी पिछले वीडियो में आपको बताया था राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी होगा काठमांडू, ओके। काठमांडू नेपाल, नेपाल की कैपिटल भी काठमांडू है, ओके, तो ध्यान रखेंगे आप। और यहीं पर माउंट एवरेस्ट पाया जाता है, ओके। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, सार्क का मुख्यालय काठमांडू में स्थित है, ओके। अगर नेपाल लिखा जाता है कभी कभी यहाँ पर तो ध्यान रखें नेपाल इसका देश है और राजधानी काठमांडू में स्थित है, ओके। नेक्स्ट है यहाँ पर question number nine, question number nine पढ़ें फिर आंसर बताएं। बुखार, सिर दर्द और गर्दन की जकड़न क्लासिक क्लासिक सिम्टम्स, यहाँ पर सिम्टम्स लिखा जाएगा, में देखी जाती हैं। ये लिखा है fever, headache and nuchal rigidity are classic symptoms, यहाँ पर सिम्टम्स लिखा जाएगा सीन इन। क्या है राइट आंसर इसका, किस बीमारी के ये लक्षण यहाँ पर मेंशन किए गए हैं, सिम्टम्स मेंशन किए गए हैं। कमेंट करें जो भी राइट आंसर हो।
जल्दी से बताएं। राइट आंसर इसका जो होगा ऑप्शन सी होगा, मेनिंजाइटिस में देखे जाते हैं, ठीक है। बुखार, सिर दर्द और गर्दन की जकड़न, ठीक है, इसे कहा जाता है न्यूकल रिजिडिटी। ओके, गर्दन में क्या होती है, जकड़न हो जाती है। और इसको और भी एक नाम होता है जिसे कहा जाता है ब्रुनजिस्की साइन कहा जाता है। क्या? ब्रुनजिस्की साइन। दोनों पॉइंट ये याद रखेंगे आप। ये लिखा है classic symptoms are the fever, headache and neck stiffness. Neck stiffness का दूसरा मतलब होता है न्यूकल रिजिडिटी। ओके, गर्दन की अकड़न या गर्दन में जकड़न। ओके, यहाँ देखें Kernig, sorry Kernig sign and the Brudzinski sign are also seen in the meningitis. Meningitis में दोनों साइन देखे जाते हैं, कई बार जिक्र कर चुका हूँ। इसमें गर्दन मतलब बहुत टाइट हो जाती है, कठोर हो जाती है, स्टिफ हो जाती है, स्टिफनेस आ जाती है, और यहाँ पर लेग्स में स्टिफनेस आ जाती है कर्निक साइन में। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यह है आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर टेन, दसवां नंबर क्वेश्चन पढ़ें फिर आंसर बताएं। ऊंचाई का डर कहा जाता है, fear of the height is called. क्या है राइट आंसर इसका? कमेंट करें जो भी राइट आंसर हो। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, एक्रोफोबिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एक्रोफोबिया कहा जाता है। ओके, माइक्रोफोबिया एक नया वर्ड है, इसे जंप से रिलेटेड है, जंप से डर से जिसे लगता है, G E R M S. Okay, jump से जिसे डर लगता है उसे माइक्रोफोबिया कहा जाता है। जेनोफोबिया मतलब होता है fear of the foreigners. Okay, next है यहाँ पर question number eleven, question number आप ग्यारह पढ़ें जल्दी से फिर आंसर बताएं। अंतःकोशीय दबाव को नामक उपकरण से मापा जाता है। Intraocular pressure is measured with other instrument is called. अंतराकोश की मतलब आई ओ पी प्रेशर, आंखों के अंदर का जो प्रेशर मापा जाता है वो किस यंत्र से नापा जाता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और बता भी चुका हूँ आपको ऑलरेडी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, टोनोमीटर से या टोनोमेट्री कहा जाता है। ओके, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा आई ओ पी। इंग्लिश में जरूर ध्यान रखेंगे, इंट्राऑक्यूलर प्रेशर, इसको आई ओ पी भी कहा जाता है। ओके, अब एक पॉइंट और ध्यान रखिए, पिछले वीडियो में मैंने पूछा था आपसे आई ओ पी प्रेशर कितना होता है, आप ध्यान रखेंगे आठ से बीस के बीच में होता है, एट टू ट्वेंटी के बीच में होता है बिटवीन। ये एग्जाम्स में पूछा गया एम्स नर्सिंग में और भी एन एच एम एग्जाम्स में, तो आठ से बीस के बीच में ये आई ओ पी प्रेशर होता है। कभी-कभी क्या होता है, अगर आठ से बीस लिखा जाएगा तो राइट आंसर है, पूछा गया एग्जाम्स में, सेम टू सेम बात कर रहा हूँ, ठीक है। अगर बारह से बाईस लिखा जाएगा तब भी राइट आंसर है। ओके, ऑप्शन में अगर आपको एट टू ट्वेंटी मिलेगा तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर ये माना जाएगा। आठ से आठ से बीस या सात से इक्कीस इस तरह मिलता है, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट आप याद रखेंगे, आपके एग्जाम्स के लिए ज़रूरी हैं। ओके, यहाँ पर देख सकते हैं tono tonometry, tonometer is a quick and simple test that check the pressure inside your eyes. Okay, आपके आंखों के अंदर कितना प्रेशर, ये चीज़ चेक की जाती है। और जब भी आंखों के आंखों के अंदर का जो प्रेशर ज़्यादा हो जाता है ना, तो उसकी वजह से ग्लूकोमा हो जाता है, ठीक है, और विजन लॉस हो जाता है, आंखों की रोशनी चली जाती है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर आप ट्वेल्व पढ़ें फिर आंसर बताएं। नवजात शिशु में फेफड़े की कुल क्षमता होती है, total lung capacity in a newborn age. Okay, बताना है राइट आंसर आपको, क्या है राइट आंसर इसका। अप्रोप्रिएट आंसर के रूप में अगर देखेंगे तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है 150 एम एल, ये इसका राइट आंसर है। अगर रेंज के रूप में देखेंगे तो एक सौ सात, वन जीरो सेवन से वन फिफ्टी, वन जीरो सेवन से सॉरी यहाँ पर थोड़ा डाटा बढ़ा के लिया जाता है, वन जीरो सेवन से वन सिक्सटी इतना ये एम एल ये क्या होता है कैपेसिटी होती है न्यू बॉर्न की। एक सौ सात ये लिया जाता है, ठीक है, ये एवरेज है एक सौ सात से एक सौ साठ तक। यहाँ पर ये दोनों में एक सिंगल आंसर के रूप में डिफाइन किया गया है कि इतनी कैपेसिटी में भी हो सकती है, ठीक है, वन फिफ्टी। ओके, तो आप ध्यान रखेंगे एक सौ पचास लिखा होगा या अगर ना भी लिखा होगा तो ऐसा लिखा होगा हंड्रेड से वन फिफ्टी के बीच में, ये रेंज अगर लिखी होगी तब भी राइट आंसर माना जाएगा, ठीक है। सौ से एक सौ पचास के बीच की जो रेंज लिखी होगी ये नवजात शिशु के फेफड़े की कुल क्षमता होती है, ठीक है, capacity of a new lungs in newborn. Okay, तो ये हंड्रेड से वन फिफ्टी माना जाता है। ओके, तो इसलिए दिए गए ऑप्शन में से option C is the right answer, ये मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर थर्टीन, थर्टीन में पूछा गया है सबसे आम हड्डी का कैंसर है, the most common bone cancer is. कई बार बता भी चुका हूँ आपको, बताएं यहाँ पर राइट आंसर जो भी आपको लग रहा हो। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर, ये लिखा है osteocarcinoma. Okay, option C is the right answer. Details video में बहुत भारी भरकम इसमें डिटेल्स में बात किया था, आप जरूर वो देखें वीडियो। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर फोर्टीन, फोर्टीन पे पूछा गया है ब्रोंकाइटिस संक्रमण किस अंग से संबंधित है। Bronchitis infection is related to which of which organs, आपको बताना है कौन से ऑर्गन से संबंधित है ब्रोंकाइटिस इन्फेक्शन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा लंग से संबंधित है। किससे? लंग से। ब्रोंकाइटिस इन्फेक्शन या संक्रमण कहेंगे, ये लंग से रिलेटेड है। अगर ऑप्शन में आपको रिस्पायरेटरी सिस्टम लिखा होता, क्या रिस्पायरेट रिस्पायरेटरी सिस्टम लिखा होता, तब आपका आंसर रिस्पायरेटरी सिस्टम सही माना जाता। ओके, तो ध्यान रखिए क्योंकि लंग का काम क्या है, श्वसन से रिलेटेड होता है, श्वसन से संबंधित होता है, श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है कौन, ब्रोंकाइटिस। लेकिन स्पेशली बात की जाएगी तो आप फेफड़े बोलेंगे, लंग्स बोलेंगे। Option C is the right answer. Okay, next है यहाँ पर क्वेश्चन, वही बात मेंशन की गई, lower respiratory tract infection is called the bronchi, ये लिखा है ब्रोंकियोलाइटिस। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये है आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे पूछा गया चिकन पॉक्स का कारक जीव है। देखिए ऊपर स्मॉल पॉक्स था, यहाँ पर चिकन पॉक्स पूछा गया है। ओके, तो आप यहाँ पर इंग्लिश में देखें या हिंदी में भी देख सकते हैं, लिखा है मैंने, क्या है राइट आंसर।
ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है varicella zoster virus. Okay, varicella zoster virus की वजह से चिकन पॉक्स हो जाता है। ऑप्शन सॉरी ऑप्शन बी पे मेंशन किया गया, ठीक है, सॉरी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। ओके, क्या होगा? Option B. ये जो चिकन पॉक्स हो जाता है ये वेरिसेला जोस्टर की वायरस की वजह से हो जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। और स्मॉल पॉक्स किसकी वजह से हो जाता है? वेरिओला वायरस की वजह से। स्मॉल पॉक्स इसकी वजह से हो जाता है। ओके, स्मॉल पॉक्स, दोनों पे डिफरेंस है, ध्यान रखेंगे आप। नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर सिक्सटीन, क्वेश्चन नंबर सोलह, सोलह नंबर क्वेश्चन देखें, यहाँ पर पूछा गया है निम्नलिखित में से किस रोग को तैराक कान या स्विमर ईयर्स, इंग्लिश में जरूर ध्यान देंगे, के नाम से जाना जाता है। Which of the following disease is also known as the swimmer's ear. क्या है राइट आंसर इसका? कमेंट करें जो भी राइट आंसर हो। Option B is the right answer. ये लिखा है otitis externa. Option C sorry option B इसका राइट आंसर होगा। ये स्विमर ईयर्स के नाम से जाना जाता है। ओके, कई बार बता चुका हूँ ओटिटिस के बारे में, एक तरह का इन्फेक्शन होता है, कानों में हो जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं swimmer's ears which has the medical name of the otitis externa is an infection in your ear canal. ये आपके ईयर कैनाल में क्या होता है, आपके कान के आंतरिक कैनाल में क्या होता है, इन्फेक्शन हो जाता है, संक्रमण हो जाता है। ओके, नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, क्वेश्चन नंबर आप सत्रह पढ़ें फिर आंसर बताएं। नवजात शिशु की सामान्य श्वसन दर होती है, the normal respiratory rate of newborn age कितनी होती है? अप्रोप्रिएट आंसर आपको बताना है, जो मोस्ट अप्रोप्रिएट हो। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, फोर्टी टू सिक्सटी होती है, ठीक है, चालीस से साठ होती है, एवरेज में पैंतीस याद रखेंगे। अगर आपको तीस से साठ मिल जाए तो ये रेंज है, ठीक है, भारी भरकम रेंज है, इसी के अंतर्गत आ जाता है। लेकिन एग्जाम्स में जो पॉइंट दिया गया है seventeen number question same to same है, उठाया गया क्वेश्चन है कमीशन से, ठीक है, पूछा गया same to same, forty to sixty per minute. Okay, option C is the right answer. ये जो न्यूबॉर्न बेबी होते हैं इनमें रेस्पिरेटरी रेट होती है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, अठारह नंबर पे पूछा गया है ग्लासगो कॉमा स्केल से निम्न में से क्या मापा जाता है? Which of the following is measured by the Glasgow coma scale G C S, क्या मापा जाता है? कई बार बता भी चुका हूँ, आपको बताना है, गलत नहीं होनी चाहिए ज़्यादातर आंसर किसी भी स्टूडेंट के। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, लेवल ऑफ द कॉन्शियसनेस, चेतना का स्तर चेक किया जाता है। ओके, ग्लासगो कामा स्केल से क्या क्या चीज़ें देखी जाती हैं? तीन चीज़ें देखी जाती हैं, ठीक है, वो तीनों पॉइंट यहाँ पर मेंशन किए गए। आई ओपनिंग देखा जाता है, मोटर देखा जाता है, वर्बल रिस्पॉन्स देखा जाता है, ठीक है। ये तीन चीज़ों का असेसमेंट किया जाता है किसके द्वारा? ग्लासगो कामा स्केल के द्वारा, ठीक है। Level of the consciousness consciousness, ठीक है, इससे पता चलता है चेतना का स्तर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नाइनटीन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन कहाँ सॉरी कौन दर्द प्रबंधन के लिए इस्तेमाल की जाने वाली पहली पंक्ति की दवा है? Which of the following is a first line drug used for the pain management. क्या है राइट आंसर? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, पूछा भी गया चुका है एग्जाम्स में ये दो बार। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। ओके, ये लिखा है स्टामिनोफेन, क्या लिखा है? स्टामिनोफेन। स्पेलिंग आप देख लेंगे, हिंदी में भी देख लेंगे। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। दर्द प्रबंधन के लिए ये ड्रग्स ऑफ चॉइस के रूप में जानी जाती है। Option C is the right answer. Okay, next है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में पूछा गया एड्स के कारक जीव के रूप में जाना जाता है। एड्स का कारक जीव कौन सा है? कमेंट करिए जो भी राइट आंसर हो। ऑप्शन बीस का राइट आंसर है एच आई वी। ठीक है, एड्स का जो कारक जीव है, जो वायरस है, वो एच आई वी वायरस होता है। ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस कहा जाता है इसी को। यहाँ पर देख सकते हैं फुल फॉर्म मेंशन किए गए हैं, दोनों के फुल फॉर्म बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, दोनों पॉइंट याद रखेंगे आप। ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस, ये लिखा है एक्वायर्ड इम्यूनोडिफिशिएंसी सिंड्रोम। ओके, ये एड्स का पूरा नाम लिखा गया है यहाँ पर। क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन पढ़ें फिर आंसर बताएं। यहाँ पर पूछा गया यदि रोगी को यहाँ पर फिल करना है आपको हो तो डिगॉक्सिन नहीं दिया जाना चाहिए। Digoxin should not be given if patient is having, क्या फिल किया जाएगा आपको यहाँ पर फिल करना है आपको राइट आंसर। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है ब्रेडिकार्डिया जब होगा तब उसे सॉरी डिगॉक्सिन नहीं दी जाएगी। ओके, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, जब ये प्रॉब्लम्स होगी तब नहीं दी जाएगी। ओके, डिगॉक्सिन का कई बार मतलब बता चुका हूँ, यहाँ पर फिर भी देख सकते हैं आप, ये लिखा है digoxin is not given when heart rate below sixty. और ब्रेडिकार्डिया का भी मतलब यही होता है जब हार्ट रेट आपकी क्या होती है, नॉर्मल से कम हो जाती है या यूँ कहें सिक्सटी से कम हो जाती है, उसे ब्रेडिकार्डिया कहा जाता है। ओके, और डिजॉक्सिन तब नहीं दी जाती जब आपका हार्ट रेट क्या होता है, लो होता है, ठीक है, स्लो होता है या लो होता है, क्योंकि जो डिगॉक्सिन है ये क्या करती है, हार्ट रेट को और डिक्रीज कर देती है, अगर ये कम है तो और कम कर देगी। ओके, तो इसलिए नहीं दिया जाता। क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर बाईस, ट्वेंटी टू पढ़ें फिर आंसर बताएं। एच आई वी is आ, आपको बताना है क्या है, कौन सा वायरस है ये H I V. Option C इसका राइट आंसर है rhino sorry R N A retrovirus है, ठीक है, R N A retrovirus, option C is the right answer. Next है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री पे मेंशन किया गया है लाल रंग का मूत्र किस औषधि में बनता है, red colour urine produce in which drugs, किस में बनता है, कौन सी ड्रग्स जब खाई जाती है तब लाल रंग का यूरिन प्रोड्यूस होता है। कमेंट करना है आपको राइट आंसर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, ये लिखा है rifampicin. Okay, rifampicin, option C. Spelling देख लेना, हिंदी में लिख लेना। ओके, ये दोनों वर्ड आप ध्यान रख सकते हैं। Option C is the right answer. आपको कई बार बता भी चुका हूँ, आपको बताना है कि ये रिफैम्पिसिन दिया जाता है और किसका इलाज करने के लिए दिया जाता है, ठीक है, किस चीज़ का ट्रीटमेंट किया जाता है रिफैम्पिसिन मेडिसिन से। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी four में पूछा गया है कौन सी शरीर की कोशिकाएं मुख्य रूप से एच आई वी से प्रभावित होती हैं और प्रतिरक्षा दमन का कारण बनती हैं।
Which body cells be are affected by HIV mainly and causing immune suppression, immunosuppression. कौन सी सेल्स होती हैं वो आपको बताना है। जब किसी व्यक्ति को एच आई वी या एड्स होता है वो कौन सी सेल्स होती है जो नष्ट होने लगती हैं या कमज़ोर हो जाती हैं, सप्रेस हो जाती हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। क्या? Option D is the right answer है। सी डी फोर सेल्स कहा जाता है। ओके, इनके कई नाम हम ऑलरेडी बता चुके हैं आपको, यहाँ पर फिर भी देख सकते हैं। H I V destroy the C D four cells, also called the T cells and D helper cells. ठीक है, ये सेल्स के नाम से भी जाना जाता है, हेल्पर सेल्स कहा जाता है, टी सेल्स भी कहा जाता है और सी डी फोर सेल्स। ओके, जिस व्यक्ति को एच आई वी होता है उनमें ये सेल्स कम हो जाती हैं, इससे उसका प्रतिरक्षा प्रणाली एकदम कम हो जाता है, घट जाता है। ठीक है, और बॉडी एकदम बेकार हो जाता है। ओके, वेट भी लॉसिंग होती है और भी कई प्रॉब्लम्स होती है, ऐसा लगता है जैसे क्वैसर का डिसीज हो गया। ओके, मरास्मस एंड डी क्वैसर का डिसीज हो गया, इस तरह के लक्षण दिखने लगते हैं। क्वेश्चन नंबर आप पढ़ेंगे ट्वेंटी फाइव, स्वाइन फ्लू के लिए ड्रग्स ऑफ चॉइस क्या है? What is the drugs of choice for swine flu? बहुत पूछा जाने वाला ये क्वेश्चन है, स्वाइन फ्लू के रूप में जो पूछा जाता है इसके लिए ड्रग्स ऑफ चॉइस पूछा जाता है, बहुत पूछा जाता है। ओके, राइट आंसर आप बताएंगे यहाँ पर जो भी राइट आंसर हो। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा ओसेल्टामिविर होता है। क्या? Oseltamivir, option D is the right answer. Okay, next है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। ट्वेंटी सिक्स में पूछा गया है वेल फिलिक्स परीक्षण, वेल फिलिक्स टेस्ट किसके निदान के लिए किया जाता है? Weil Felix test is done to diagnosis, diagnose और बताना है आपको यहाँ पर डन टू डायग्नोसिस, क्या होगा राइट आंसर? वेल फिलिक्स टेस्ट किया जाता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, पूछा भी जा चुका है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। टाइफस फीवर में किया जाता है। पिछले वीडियो में मैं इसके बारे में डिटेल से आपसे बात की थी, टाइफस फीवर। ओके, यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये लिखा है the Weil Felix test detect the typhus fever and specific rickettsial and infection, rickettsial infection. Okay, इस इन्फेक्शन से क्या करता है? डिटेक्शन करता है या इसकी पहचान करता है। ये बैक्टीरिया का नाम लिखा है यहाँ पर। ओके, और ये जैसे ये बैक्टीरिया कहाँ पनपता है? जानवरों में, टिक में, माइस में, कई जगह ये पनप जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी सेवन, ये लिखा है हेमोडायलिसिस के दौरान रक्त के थक्के को रोकने के लिए निम्न में से किस दवा का इस्तेमाल किया जाता है? During the haemodialysis which of the following drugs is used to prevent the blood clotting. जब भी हेमोडायलिसिस किया जाता है, आपको मैंने बताया था पिछले वीडियो में, जब भी हेमोडायलिसिस किया जाता है तो रक्त का थक्का ना जम जाए, इसलिए कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल की जाती है? क्या है राइट आंसर? कमेंट करेंगे जो भी राइट आंसर आपको लग रहा हो। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, हिपैरिन का इस्तेमाल किया जाता है। किसका? हिपैरिन का। ये क्या करती है? ब्लड में रक्त का थक्का नहीं जमने देती ड्यूरिंग the procedures. Okay, जब भी क्या होता है सिजेरियन किया जाता है या कोई भी जैसे हेमोडायलिसिस वगैरह किया जाता है। ओके, लिखा है heparin is type of the medication called of the blood thinner, इसे ब्लड थिनर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। ट्वेंटी एट पे पूछा गया है एलिसा का पूरा नाम। What is the full form of the ELISA?
ऑप्शन देख लें फिर राइट आंसर आप बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। ये रहे आपके सामने ऑप्शन। ओके, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा enzymes linked immune sorbent assay, ठीक है, ऑप्शन बी इसका right answer. Public service commission के 2017 एग्जाम्स में पूछा गया था पूरा फुल फॉर्म, ठीक है, और न जाने कितने एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। और जो अदर एग्जाम्स में वहाँ पर पूछ लेता है एस का पूरा नाम क्या, मतलब एलिसा में कहेगा एस का मतलब क्या होता, एल का मतलब क्या होता, ई का मतलब क्या होता, तो इस तरह आप ध्यान रखेंगे, पूरा याद कर लेंगे, आप रट लेंगे। Okay, enzymes linked immune sorbent assay. Okay, next है यहाँ पर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन में पूछा गया एंजाइना के लिए ड्रग्स ऑफ चॉइस क्या है, what is the drugs of choice for angina के लिए ड्रग्स ऑफ चॉइस आपको बताना है यहाँ पर, जो भी राइट आंसर हो कमेंट करें। पूछे गए क्वेश्चन है option D is the right answer है एन जी टी। क्या है एन जी टी? इसे नाइट्रोग्लिसरीन भी कहा जाता है, नाइट्रेट के रूप में भी जाना जाता है। ओके, तो ध्यान रखेंगे option D is the right answer. Okay, option D होगा एंजाइना के लिए ड्रग्स ऑफ चॉइस है एन जी टी। ये कई बार एग्जाम्स में पूछे गए हैं पिछले प्रीवियस ईयर। ओके, तो ध्यान रखेंगे, लिखा है nitroglycerin N G T. Okay, next and last question है आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर है थर्टी। थर्टी नंबर पे पूछा गया आसियान का मुख्यालय कहाँ स्थित है, where is the headquarter of the ASEAN. क्या है राइट आंसर इसका, कमेंट करें जो भी आपको राइट आंसर लग रहा हो। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ये पूछा जा चुका है एग्जाम्स में। ओके, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा जकार्ता। क्या है जकार्ता? हो सकता है अगर नर्सिंग में हो तो आपको अटपटा लग रहा होगा, जकार्ता कोई नई चीज़ नहीं है, इंडोनेशिया की राजधानी है। क्या की? इंडोनेशिया। ओके, ये अगर हिंदी में लिखेंगे तो आप इस तरह लिख लेंगे, इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? जकार्ता। और आसियान का जो मुख्यालय स्थित है, हेडक्वार्टर जो स्थित है ना, वो जकार्ता में स्थित है। Option C is the right answer. Okay, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर चैनल पे नए से सब्सक्राइब करना, लाइक करना, हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर करना। और जो लोग हमारे नोट्स परचेज करना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में हमारा व्हाट्सअप नंबर मेंशन किया जाएगा, वो लोग अपना नाम लिखेंगे, एड्रेस मेंशन करेंगे और किस एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, किस एग्जाम्स की तैयारी करें, कौन सा उन्होंने कोर्स या डिग्री डिप्लोमा अचीव किया है, लिया है, प्राप्त किया है, ठीक है, वो ज़रूर बताएंगे आप वहाँ पर, ठीक है, और वो लोग नोट्स परचेज कर सकते हैं। जिस स्टेट से हो ज़रूर आप अपना स्टेट मेंशन किया करें, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा इन फ्यूचर। ओके, चलते हैं, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, thank you, bye bye, take care.